एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एक प्रसिद्ध तांत्रिक रहता था। उसका नाम बाबा कालानाथ था। बाबा कालानाथ अपनी रहस्यमय शक्तियों और डरावने अनुष्ठानों के लिए मशहूर था। लोग दूर दूर से अपनी समस्याओं का समाधान पाने के लिए उसके पास आते थे। एक दिन गांव के एक युवक अर्जुन की पत्नी अचानक बीमार पड़ गई। डॉक्टरों ने भी उसे ठीक करने में असमर्थता जताई। हारकर अर्जुन बाबा कालानाथ के पास गया। बाबा ने कहा कि उसकी पत्नी पर एक भयंकर आत्मा का साया है और उसे हटाने के लिए एक विशेष अनुष्ठान करना होगा। अर्जुन ने अनुष्ठान के लिए बाबा कालानाथ ने अंधेरी रात को अपने आश्रम में में अनुष्ठान शुरू किया। वह मंत्रोच्चारण कर रहा था और उसके चारों ओर रहस्यमय धुआं फैल रहा था। अर्जुन भयभीत, लेकिन उसने बाबा पर पूरा भरोसा किया। अचानक अनुष्ठान के दौरान बाबा की आंखें खून जैसी लाल हो गईं और उसके शरीर में अजीब सी हरकतें होने लगीं। ऐसा लग रहा था जैसे कोई और शक्ति उसके अंदर प्रवेश कर चुकी। अर्जुन ये सब देखकर घबरा गया। बाबा ने एक भयंकर चीख के साथ कहा, यह आत्मा अब मुक्त नहीं होगी, यह हमेशा के लिए यहाँ कैद हो चुकी है। अर्जुन समझ नहीं पाया कि बाबा क्या कह रहे। उसने देखा कि बाबा का शरीर स्थिर हो गया और उसकी आंखें पूरी तरह सफेद हो गई। अर्जुन की पत्नी अचानक ठीक हो गई, लेकिन बाबा कालानाथ की हालत गंभीर हो गई। गांव वालों ने कहा कि बाबा ने अपनी आत्मा को उस भयंकर आत्मा के साथ कैद कर लिया है। उस रात के बाद से बाबा कालानाथ का आश्रम हमेशा के लिए बंद हो गया। कोई भी वहां जाने की हिम्मत नहीं करता। कहते हैं कि आज भी जब चांदनी रात होती है तो बाबा कालानाथ का प्रेत वहां घूमता है और उसकी आंखों में वही खून की लालिमा दिखती। क्या बाबा ने सचमुच आत्मा को कैद किया था या वह खुद उस आत्मा का शिकार हो गया था? यह रहस्य आज भी अनसुलझा है।